DAV class eight social science chapter twelve impact of British rule on India का सॉल्यूशन करेंगे हम आज। डियर स्टूडेंट, चैनल पर math, Hindi, science, social science, Sanskrit सभी सब्जेक्ट के वीडियो अवेलेबल हैं। यदि आप सब सभी सब्जेक्ट के वीडियो देखना चाहते हो तो वीडियो की डिस्क्रिप्शन और प्लेलिस्ट को ज़रूर चेक करें। जैसे ही आप वीडियो की डिस्क्रिप्शन और प्लेलिस्ट को चेक करेंगे आपको सभी वीडियोस मिल जाएंगे। तो सॉल्यूशन करने से पहले सभी बच्चे एक बात ध्यान से सुने। जिसने भी अभी तक इस चैप्टर का एक्सप्लेनेशन वीडियो नहीं देखा है, सबसे पहले वो एक्सप्लेनेशन वीडियो देखे, उसके बाद ही सॉल्यूशन करे, क्योंकि जब तक आपको समझ में नहीं आएगा चैप्टर तो आप सॉल्यूशन कैसे करोगे। ठीक है, तो सबसे पहले आपने क्या करना है, एक्सप्लेनेशन वीडियो देखना है। मैंने complete syllabus DAV class eight social science का कंप्लीट सिलेबस करवा रखा है। आपको सारा सिलेबस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में, प्लेलिस्ट में, कमेंट्स में, कम्युनिटी में मिल जाएगा। ठीक है, तो सबसे पहले आप एक्सप्लेनेशन वीडियो देखें, उसके बाद ही सॉल्यूशन करें। तो शुरू करते हैं हम। ए पार्ट है इसका, tick the correct option. The main objective of the East India Company was, जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी उसका जो मेन ऑब्जेक्टिव था यानी कि उद्देश्य था उसका क्या था वो, to provide education, education provide करवाना, to civilize the Indian people, Indian people को सिविलाइज करना, टू अर्न प्रॉफिट, प्रॉफिट कमाना, टू डेवलप इंडिया, इंडिया का विकास करना। तो ईस्ट इंडिया कंपनी का सिर्फ एक ही ऑब्जेक्टिव था, टू अर्न प्रॉफिट। उस उनका यही ऑब्जेक्टिव था कि ज़्यादा से ज़्यादा इंडिया से पैसा कमा लिया जाए। सेकंड है, who initiated the Wardha education scheme in 1937। 1937 को जो वर्धा एजुकेशन स्कीम किसके द्वारा शुरू की गई थी? फर्स्ट है महात्मा गांधी, बी है इसका ऑप्शन राजा राम मोहन रॉय, सी है डॉक्टर बी आर अंबेडकर और डी है स्वामी विवेकानंद। तो महात्मा गांधी के द्वारा वर्धा एजुकेशन स्कीम 1937 में शुरू की गई थी। तो इसका आंसर होगा ए, महात्मा गांधी। उसके बाद है हमारे पास third, the reformer who fought against the Brahmin dominance and discrimination against the lower caste was. ऐसा रिफॉर्मर यानी कि समाज सुधारक जिन्होंने ब्राह्मण डोमिनेंस की यानी कि ब्राह्मणों का वर्चस्व था उस टाइम, ब्राह्मणों के खिलाफ, ठीक है, और जो भेदभाव किया जाता था, ठीक है, किसके साथ, लोअर कास्ट के साथ जो भेदभाव किया जाता था उसके खिलाफ, और ब्राह्मण डोमिनेंस था उसके खिलाफ किसने संघर्ष किया था, किसने लड़ाई लड़ी थी? राजा राम मोहन रॉय, श्री नारायण गुरु, ज्योतिबा फूले, ई वी रामास्वामी। तो इसका आंसर होगा श्री नारायण गुरु।
फोर्थ है हमारे पास Arya Samaj was established by. Arya Samaj किसके द्वारा स्थापित किया गया था? दयानंद सरस्वती, विवेकानंद, पेरियार रामास्वामी, ज्योतिबा ज्योतिबा फुले। तो ये इसका आंसर होगा दयानंद सरस्वती, ठीक है, जिस इनके द्वारा ही आर्य समाज की स्थापना की गई थी। फिफ्थ है who is known as the architect of Indian constitution. Indian constitution जो हमारा संविधान है उसका आर्किटेक्ट किसको कहा जाता है? Mahatma Gandhi, Jawaharlal Nehru, Shri sir Syed Ahmad Khan, doctor B doctor B R Ambedkar. तो इसका आंसर होगा हमारा आर्किटेक्ट ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन किसे कहा जाता है? Doctor B R Ambedkar. अब नेक्स्ट है हमारे पास इसका फीलिंग द ब्लैंक्स. अब करेंगे हम इसके बी पार्ट है इसका। सबसे पहले हमारे पास a number of pathshalas and maktabs provided elementary. जो भारत में जब अंग्रेज़ों के आने से पहले ही क्या भाई पाठशाला होती थी, मकतब्स होते थे जिसमें एलिमेंट्री एजुकेशन दी जाती थी। तो a number of pathshalas and maktab provided elementary education, ठीक है, क्या आएगा यहाँ पे? एजुकेशन। तो ये फर्स्ट हो गया हमारा। सेकंड है हमारे पास charter act of 1813 sanction one lakh rupee for dash in India. जो चार्टर एक्ट था जो 1813 में सैंक्शन किया गया, उसने 1813 में आया था और उसने एक लाख रुपए इंडियन एजुकेशन के लिए सैंक्शन किया था। तो इसका भी आंसर होगा for education in India, for education in India. Third है हमारे पास dash of 1854 gave a plan for a separate department of education. Bharat में 1854 में एक सेपरेट डिपार्टमेंट बनाया गया था एजुकेशन के लिए। ये किसने दिया था ये प्लान? तो ये आएगा हमारा आंसर, इसका आएगा Woods dispatch, Woods dispatch, D I S. उसके बाद है हमारे पास fourth, Swami Dayanand wanted to eradicate the dash from Indian society. तो जो भी हमारी सोशल इविल्स थी, सामाजिक जो बुराइयां थी, उनको जो स्वामी दयानंद वो ख़त्म करना चाहते थे। तो इसका आंसर आएगा सोशल evils, ठीक है। जो सोशल सामाजिक जो बुराइयां थी, हमारी कुप्रथाएं थी, उनको वो ख़त्म करना चाहते थे। फिफ्थ है the dash played a pivotal role in mobilising public opinion, यानी कि एक पब्लिक ओपिनियन यानी कि आप कह सकते हैं जो जनता की जो सोच को किसने बदला, या आप कह सकते हैं कि जनता की सोच को किसने मतलब नई वो दिखाई, एक रोशनी दिखाई, ठीक है। तो इसका आंसर आएगा द प्रिंटिंग प्रेस, ठीक है। जब प्रिंटिंग प्रेस का आविष्कार हुआ तो अखबार छपने लगे, किताबें छपने लगी, इससे जो लोग थे उनको पढ़कर अवेयर होने लगे, ठीक है। तो इसने बहुत बड़ी भूमिका बाद में निभाई थी हमारे देश की आज़ादी के लिए, ठीक है। तो इसका आंसर होगा द प्रिंटिंग प्रेस। आगे है सी हमारे पास, write true or false for the following statement. True और फॉल्स हमने बताना है। Orientalist favoured English as a medium of instruction, ये ट्रू होगा या फॉल्स होगा? तो ये हमारा होगा फॉल्स, क्योंकि जो ओरिएंटलिस्ट थे उनकी ऐसी सोच थी कि जो शिक्षा, जो एजुकेशन है वो वहाँ की लोकल भाषा में ही दी जाए, जैसे कि उन्होंने संस्कृत को या पर्शियन को उन्होंने फेवर किया, इंग्लिश को फेवर उन्होंने नहीं किया। सेकंड है child marriage was banned in India in 1891। 1891 child marriage थी जो वो मतलब बाल विवाह इंडिया में बंद कर दिया गया, तो उस पर बैन लगा दिया गया। तो ये ट्रू होगा या फॉल्स होगा ये आपने बताना है। तो इसका आंसर हमारा होगा ट्रू। अब हमारे पास थर्ड है sati was an inhuman practice. जो सती प्रथा थी वो एक इनह्यूमन प्रैक्टिस थी, अमानवीय मतलब आप कह सकते हैं कि एक कृत्य था, कुप्रथा थी एक। तो इसका आंसर होगा ट्रू। और आपने ये कमेंट में आपको, आपसे मैं एक क्वेश्चन पूछ रहा हूँ, आप में, आपने बुक में से पढ़ के बताना है। Sati was an inhuman practice, यानी कि जो सती है, अ, मैं आपसे क्वेश्चन पूछ रहा हूँ इसी से रिलेटेड, जो सती प्रथा है उसको इंडिया में कब बैन किया गया था, आपने ईयर बताना है, ठीक है, कौन से साल में बैन किया गया था, ठीक है, ये कमेंट में आपने बताना है। फोर्थ है Kochi and Travancore denied governmental position to lower caste. Kochi और त्रावणकोर ने जो गवर्नमेंटल पोजीशन थी लोअर कास्ट को देने से मना कर दिया, तो इसका आंसर होगा ट्रू।
फिफ्थ है Gandhi considered untouchable as Harijan people of God. Gandhi ji ने जो अनटचेबल लोग थे, ठीक है, उनको क्या कहा, हरिजन का नाम दिया, यानी कि पीपल ऑफ गॉड, ठीक है। तो इसका आंसर होगा ट्रू। तो इस वीडियो में हम इतना ही करेंगे। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।